गूगल ट्रांसलेशन आप के बारे में तो सभी ने सुना होगा कुछ बच्चों को कुछ स्टूडेंट को परिशानी होती है कि अगर इंग्लिश में लिखा हुआ है तो वो समझ में नहीं आ रहा है तो उसको हम किस तरीके से समझें तो अगर आपके पास कोई समझाने वाला नहीं है तो आपके पास Google Translation आप होगा या अगर नहीं है तो आप प्ले स्टूर पर जाके Google Translation आप डाउनलोड कर लीज़े आप इसको उपेन करेंगे तो इसमें आप किसी भी वर्ड की मीनिंग देख सकते हैं किसी भी वर्ड की मीनिंग आप कुछ भी टाइप करेंगे तो इसकी English Hindi आ जाती है ठीक है जैसे यहां पर दिख रहा है आपको English का ठीक है तो अगर आपको English से Hindi में कनवर्ट करना है तो यहां पर आपको English में करना होगा और अगर आपको Hindi से English में करना है तो आपको यहां पर Hindi से लेक करना होगा तो यह Hindi से English में Translation हो जाएगा यहां पर द तो कोई हिंदी का ऐसा वर्ड है जो आपको नहीं समझ में आ रहे हैं तो आप यहां पर simply हिंदी सेलेक्ट करिए और यहां पर अपना टाइप करिये हिंदी और उसकी मेनिंग सेच कर लीजे जैसे जैसे मैं करती हूं हिंसक यह आपका हिंदी वर्ड न न अंसी तरीके से अगर आपको कोई इंगलिश मेनिंग है जो की नहीं समझ में आ रहे हैं तो यहां पर आपको select करना होगा इंग्लिश और आपको यहां पर टाइप करना होगा जैसे मैं टाइप करती हूँ प्रावीजन तो यहां पर लिखकर क्लिक करिए तो इसकी इंग्लिश है यह तो इंग्लिश का हिंदी मीनिंग आजाता है और इसमें एसेंट भी दिया है कि किस तरीके से इस पर्टिकुलर वर इस निकलती है कि इस पर्टिकुलर वर्ड को हमें किस तरीके से बोलना है तो यह सारी अगर आपके पास इंटरनेट है तो यह गूगल ट्रांसलेशन बेस्ट है और इसमें और भी फीचर्स हैं जैसे कि यह कैमरा दिया हुआ है तो अगर आपको कुछ समझ में नहीं आता है इस तरीके से स्कैन करके आप सिंपली पढ़ सकते हैं इस तरीके से स्कैन करके आप सिंपली पढ़ सकते हैं अगर आप सेलेक्ट ओल करना चाहते हैं पूरा कर सकते हैं और अगर आप नहीं सिंपली किसी दो तीन वर्ड को ही सेलेक करना चाहते हैं तो इस तरीके से आप यहा इसकी meaning यह English में लिखा हुआ था इसकी meaning यह Hindi में आ चुकी है तो इस तरीके से हम simply page के ओपर इसको रखकर इसकी Hindi और English translation ने कर सकते हैं यह आप यह book मेरी English में है बड़ इसमें देखेगा इसमें Hindi में सब कुछ दिखा रहा है तो आप इस तरीके से simple scan करके भी देख सकते हैं और प्लस अगर आपको नहीं समझ में आता है इस तरीके से तो आप simply क्या करिए आपको कोई particular text की meaning चाहिए तो आप simply अपना camera open करिए camera से कोई भी पैरा की photo लीजे जो पैरा आपको चाहिए English में वो ले लिया अपने अब आप इसको crop कर लीजे इसको crop कर लीजे crop करेंगे तो जितنا फैरा didn't crop करेंगे जितना आप झुछ एतना चाहिए तो मैं यहाँ से यह छीज़े crop कर लेती हूँ टिक ऐसे अइसर फानसर की इए reduction में लिखाव है तो यह हमें हिंदी में चाहिए तो बस इतना ही चाहिए तो हम इसको crop कर लेते हैं, right click करके, ठीक अब इसको हम save कर देते हैं, अब यह मेरी gallery में save हो चुका है, अब हम क्या करेंगे, अब हम simply translation पर जाएंगे, google translator के पास, और simply यहाँ पर import option देख रहा है, import पर click करेंगे, तो gallery में यह सारी चीज़े दिख जाएंगे, तो आपका वो photo भी दिख जाएगी, तो यहाँ पर इस तरीके से आप select all कर सकते हैं, select all करेंगे, तो यहाँ पर आपको पूरी चीज़े दिख जाएंगे, ठीक है, आपने select all किया, तो जो पहरा आपका English में तब वो English में आ गया, और English के बाद इस particular English की Hindi भी आपको पूरी इस तरीके से लिखी हुई आ गई है, तो बहुत सारे बचों को यह चीज़े प्रॉब्रम देती है, कि यह English में लिखा हुआ, इसको हम किस तरीके से समझें, तो इस तरीके से import करके, फोटो, simply photo click करके, crop करके, select call करके, या simply किसी particular text को ही select करके, इस तरीके से देख सकते हैं, उसके Hindi, तो इसमें एक और option है, एक तो आप simply type कर सकते हैं, दूसरा pen के थो, pen का use करके, इस तरीके से लिख भी सकते हैं, जो भी आपको पर चाहिए, वो लिख सकते हैं, तीसरा option यह है आप बोल कर भी book कर सकते हैं, आपको लिखना नहीं है, आपको first time ही, आप simply बोल दीजे, जो भी आप बोलेंगे, वो आपका यहां पर आपका हिंदी में रहेगा, तो यहां पर आपको select करना रहेगा हिंदी में, तो हिंदी से वो automatic English में ले लेगा, information अच्छी लगी हो, तो like share and subscribe कर दीजेगा, thank you for watching